दोस्तों, आज मैं आपके लिए रिव्यू लेकर के आया हूँ आइशर का एक और महाबली Eicher Terra 25 9 speed. दोस्तों, ये गाड़ी पहले सिक्स स्पीड में आती थी, अभी इसको अपग्रेड करके नाइन स्पीड में भी कंपनी ने निकाल दिया है। दोस्तों, ये जो गाड़ी है इसका पेलोड 25 टन्स का होता है, जिसका व्हीकल कॉन्फ़िगरेशन अगर बात करें दोस्तों तो ये हमें केबिन विद चेसिस भी मिलती है और cabin with box body option के अंदर भी मिल जाती है। दोस्तों, इसका केबिन काफ़ी स्पेशियस है, जिसके अंदर ड्राइवर के कंफर्ट को ध्यान में रखते हुए काफ़ी सारी काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ का ध्यान दिया गया है। दोस्तों, इस गाड़ी के अंदर जो इंजन मिलता है वो हमें कमिंस का बी फाइव पॉइंट नाइन वाला इंजन मिल जाता है, जिसका मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है पाँच हज़ार आठ सौ तिरासी सी सी और इसके अंदर सिक्स सिलेंडर इंजन का यूज किया गया है। ड्राइवर के कंफर्ट को ध्यान में रखते हुए इसके अंदर ड्राइविंग सीट का फोर वे एडजस्टेबल इसके अंदर प्रोविज़न दिया गया है। दोस्तों, इस गाड़ी के अंदर जो ट्रांसमिशन है वो जेड एफ का ट्रांसमिशन यूज किया गया है, नाइन स्पीड गियर वर्क्स वाला, और सारी इंफॉर्मेशन शो हो जाती हैं। साथ ही इसकी जो स्टीयरिंग मिलती है हमें वो power steering tilt with telescopic function के साथ में मिल जाती है। दोस्तों, ये जो केबिन है ये हाइड्रो हाइड्रोलिकली इसको आप टिल्ट कर सकते हैं, मैनुअल टिल्ट का ऑप्शन इसके अंदर नहीं है। दोस्तों, इस गाड़ी का जो डैशबोर्ड है उसके ऊपर आपको काफ़ी सारे यूटिलिटी स्पेस और काफ़ी सारे कंट्रोल्स दिखाई देने को मिल जाते हैं। साथ ही आपको इसके अंदर 24 वोल्ट का मोबाइल चार्जिंग का प्रोविज़न भी दिया गया है। साथ ही इस केबिन के अंदर ब्लोअर्स तो दिए ही हुए हैं, लेकिन दो फैन भी ऊपर की साइड में केबिन में दिए गए हैं। दोस्तों, इस गाड़ी का नाइन स्पीड का जो ट्रांसमिशन को ऑपरेट करने के लिए गियर लीवर दिया गया है वो काफ़ी ईजी टू ड्राइव है। मतलब कि कोई इतनी बड़ी गाड़ी है उसके अकॉर्डिंग ये गियर जो है इतना सॉफ्ट है कि आप इसको चलाएंगे तब आप महसूस कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों, आपको दो ग्लव बॉक्स इसके अंदर मिल जाते हैं और काफ़ी सारे यूटिलिटी स्पेस भी मिलते हैं। दोस्तों, ये जो केबिन है एक स्लीपर बर्थ वाला केबिन है, तो इसके अंदर पीछे की साइड में ड्राइवर के कंफर्ट के लिए एक स्लीपर बर्थ को भी दिया गया है। स्लीपर बर्थ के नीचे की साइड में आ, आपको एक बॉक्स टाइप का यूटिलिटी स्पेस भी मिलता है। साथ ही इस केबिन के अंदर आपको एक पीछे की साइड में विंडो भी मिल जाता है, जो कि आपको रोशनी और हवा देने के काम में आता है। अब दोस्तों, इस गाड़ी के पावर के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों, तो इसका मैक्सिमम जो पावर है वो 183 एचपी का है और टॉर्क जनरेट करती है गाड़ी 685 न्यूटन मीटर का। दोस्तों, इस गाड़ी के कार्गो बॉडी ऑप्शंस के बारे में मैं बताऊं आपको तो ये 14 क्यूबिक मीटर बॉक्स बॉडी के रूप में अवेलेबल होती है और इस गाड़ी का जो इंजन डिस्प्लेसमेंट सीसी करता है वो पाँच हज़ार आठ सौ तिरासी का करता है। सिक्स सिक्स सिलेंडर इंजन का इस गाड़ी के अंदर यूज किया गया है।
दोस्तों, इस गाड़ी की जो मैक्सिमम जो स्पीड है वो लगभग 78 किलोमीटर पर आवर्स की है। और इस गाड़ी के अगर मैं टायर्स के बारे में आपको बताऊं दोस्तों तो इसमें 10 बाई 20 के 16 प्लाई रेटिंग वाले टायर मिल जाते हैं। व्हील बेस इस गाड़ी का 4000 एम एम का मिलता है और टर्निंग सर्कुलर डायमीटर जो है 15.8 मीटर का है। इस गाड़ी के अंदर ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है दो सौ बावन एम एम का और इसका फ्यूल टैंक जो मिलता है हमें वो लगभग 220 लीटर का मिल जाता है। तो दोस्तों, इस तरह की ये कुछ गाड़ी है। इसके अंदर सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए इसके अंदर safety related reverse parking buzzer दिया गया है। एबीएस के साथ में इसके अंदर एयर ब्रेक और एग्जॉस्ट ब्रेक भी दिए गए हैं। और बाकी चीज़ों के बारे में अगर आप बताना चाहें तो इसमें ट्यूबलेस टायर वगैरह का तो कोई ऑप्शन नहीं है, लेकिन इसके टायर जो हैं वो काफ़ी ड्यूरेबल टायर हैं। तो दोस्तों, ये कुछ रिव्यू था Eicher Terra 25 nine 9S का। दोस्तों, मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और नए दोस्तों का मैं स्वागत करता हूँ। Please subscribe.